हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। आज की इसमें चर्चा करने जा रहे हैं IP University के अंदर बीसीए कोर्स के अंदर टॉप कॉलेजेस के अंदर एडमिशन लेने के लिए टॉप रैंक कितना जाता है। साथ में हमें यह भी पता चल जाएगा कि हमारे कौन कौन से टॉप कॉलेजेस हैं जो बीसीए कोर्स ऑफर कर रहे हैं। इसके अलावा आप लोगों की जो IP University की ऑनलाइन काउंसलिंग का प्रोसेस आगे कंटिन्यू करेंगे उसमें आपको किस तरीके से अपने कॉलेजेस की अरेंजमेंट करने से आपको अच्छा खासा आइडिया लग जाएगा। और इन टॉप कॉलेज में जाने के लिए आपको अच्छी मेहनत भी करनी पड़ेगी, तो इस मेहनत को हमारे साथ करिए। हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं IP University के बीसीए कोर्स का एक कंप्लीट क्रैश कोर्स, जिसके अंदर आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से लेक्चर्स मिल रहे हैं और एक एक टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ाया जा रहा है और स्पेशल डिस्काउंट के साथ ये कोर्स अभी हमारे पास अवेलेबल है, जिसका कूपन भी दो दिन में एक्सपायर हो जाएगा। तो अभी जाइए, डाउनलोड करिए Higher Education की Application, जिसमें बीसीए कोर्स की लाइव प्रिपरेशन हमारे साथ चल रही है। तो अब बात करते हैं कौन कौन से कॉलेजेस हैं जिसमें आपको करने को मिलता है बीसीए कोर्स, और साथ में ये भी आपको पता चल जाएगा कि मैक्सिमम रैंक कितना जाता है। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं, ये है पहला कॉलेज हमारे पास जो है Maharaja Surajmal institute of technology. ये कॉलेज जनकपुरी में लोकेटेड है और ये बहुत ही पॉपुलर कॉलेज है IP University का, जिसके अंदर आपको दो शिफ्ट के अंदर बीसीए प्रोग्राम करने को मिलते हैं। शिफ्ट वन है आप लोगों का जो कि मॉर्निंग शिफ्ट होता है, शिफ्ट टू होता है आप लोगों का इवनिंग शिफ्ट होता है। आउटसाइड दिल्ली के लिए बात करें तो 114 रैंक जाता है, दिल्ली कैंडिडेट के लिए 277 या फिर 272 के आसपास इसका रैंक गया था पिछले साल, और एक्सपेक्टेडली हर साल यही रहता है। महाराजा सूरजमल के अंदर जैसी फर्स्ट कट ऑफ आई बीसीए के कॉलेजेस की, जो सबसे बोलते हैं कि थर्ड राउंड तक तो कुछ बचता ही नहीं है यहाँ पे। फर्स्ट राउंड में जिसने ले लिया एडमिशन ले लिया, उसके बाद तो बस यहाँ पे मूव ऑन स्टूडेंट करता ही नहीं आगे वाले कॉलेजेस के अंदर। आउटसाइड दिल्ली रैंक के बारे में बात करें तो 327 जाता है रैंक, और दिल्ली रीजन रैंक के लिए आउटसाइड दिल्ली के लिए सॉरी दिल्ली के लिए सेकंड शिफ्ट में जाता है 665 रैंक जाता है मैक्सिमम। तो अगर आप आउट ऑफ 7000 स्टूडेंट्स इतना रैंक लेके आ रहे हो तो ही आप इस कॉलेज का नाम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने कॉलेज की लिस्ट के अंदर। ये आउटसाइड दिल्ली और इनसाइड दिल्ली में आपको डिफरेंस भी दिख रहा होगा कि ऑलमोस्ट हाफ का डिफरेंस होता है। अगर तीन सौ दिल्ली है तो आउटसाइड सॉरी तीन सौ आउटसाइड दिल्ली तो दिल्ली वाले को छः सौ रैंक पर यहाँ पर एडमिशन मिल जाता है। तो मैंने आप लोगों को एटी फाइव परसेंट सीट रिजर्वेशन का भी क्राइटेरिया समझाया था, तो वही चीज़ है, आप लोगों को जो क्राइटेरिया है उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पे एडमिशन मिलता है। सो 85% में जो दिल्ली के कैंडिडेट है उनके लिए 85% सीट्स अवेलेबल है। सेकंड नंबर पर जो हमारे पास कॉलेज अवेलेबल है वो है Vivekananda institute of professional studies VIPS. तो विप्स के अंदर आप लोगों को आउटसाइड दिल्ली रैंक के जो स्टूडेंट है उनका जाता है फर्स्ट शिफ्ट के अंदर 264 रैंक, और दिल्ली रैंक जो जाता है वो जाता है अंडर 600, यानी कि 600 से अंडर हंड्रेड में अगर आप रैंक लेके आ रहे हो तो बीसीए कोर्स के लिए आपको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है फर्स्ट शिफ्ट में। सेकंड शिफ्ट का जो रैंक है वो जाता है 845 दिल्ली रैंक के लिए, और आउटसाइड दिल्ली के स्टूडेंट के लिए 476 का यहाँ पर रैंक जाता है। अगर अब मैं बात आपको बताऊं फीस स्ट्रक्चर की, तो IP University में जो फीस स्ट्रक्चर रहता है वो 80,000 से लेके 1 लाख पर एनम तक की फीस जाती है यहाँ पे। इसके अलावा 70,000 से भी जो है फीस चालू है, और अब इस साल जो है थोड़ी सी फीस के अंदर इंक्रीमेंट भी हुआ है, तो 1.1 या फिर 1.2 आपको मोस्टली कॉलेजेस के अंदर पर एनम का जो है फीस स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा।
राइट। और इस बार काउंसलिंग की फ़ीस भी बढ़ गई है, सिक्सटी थाउजेंड आप लोगों को पे करना होगा ऑनलाइन काउंसलिंग के दौरान अपनी सीट को होल्ड करने के लिए। अब देखिए यहाँ पे आता है तीसरे नंबर पर जो हमारे पास कॉलेज है वो है Jagannath international management school GIMS Rohini, जिसके अंदर फर्स्ट शिफ्ट में अगर हम बात करें तो आउटसाइड दिल्ली कैंडिडेट के लिए सिक्स वन फोर रैंक गया है, दिल्ली रैंक गया है नाइन जीरो थ्री का। सेकंड शिफ्ट के अंदर आउटसाइड दिल्ली रैंक गया है फाइव फोर्टी फोर और दिल्ली रैंक गया है one thousand one one sorry one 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 four, यानी कि ग्यारह सौ रैंक के आसपास भी अगर आपका एडमिशन हो रहा है तो आप टॉप थ्री कॉलेज को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ग्यारह सौ के अंदर अगर आपका रैंक आ रहा है, पंद्रह सौ के अंदर रैंक आ रहा है तो आप टॉप फोर में पहुंच जाते हैं। और ग्यारह सौ से कम रैंक है, ज़्यादा है, ग्यारह के आसपास है तो टॉप थ्री में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं बीसीए कोर्स के अंदर एडमिशन। इसके बाद आता है आपका जिम्स वसंत कुंज। जिम्स वसंत कुंज साउथ दिल्ली का बहुत ही टॉप कॉलेज है बीसीए कोर्स के लिए। यहाँ पे शिफ्ट वन के अंदर आउटसाइड दिल्ली के लिए गया है फाइव फोर फोर और दिल्ली रैंक गया है यहाँ पे इलेवन हंड्रेड, यानी कि जो जिम्स रोहिणी की सेकंड शिफ्ट का रैंक था वो यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट का रैंक बन जाता है। इसके बाद आउटसाइड दिल्ली रैंक जो है सेकंड शिफ्ट के अंदर गया है सिक्स थर्टी एट और दिल्ली रैंक जो गया है वो गया है फिफ्टीन हंड्रेड अराउंड। तो फिफ्टीन हंड्रेड में आप जा सकते हैं टॉप फोर कॉलेजेस के अंदर और टॉप थ्री में जाते हैं आप इलेवन हंड्रेड रैंक के अंदर। नेक्स्ट कॉलेज है हमारे पास आईआईटीएम, जो कॉलेज हमारा है जनकपुरी के अंदर, इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन। दो कॉलेज होते हैं आईआईटीएम के, एक है इंफॉर्मेशन और एक है इनोवेशन। इंफॉर्मेशन की अगर बात करें तो यहाँ पे मैक्सिमम रैंक दिल्ली कैंडिडेट के लिए गया है थर्टीन हंड्रेड फोर्टी वन और नाइन फोर्टी सेवन आउटसाइड दिल्ली के लिए। और शिफ्ट टू में बात करें तो आउटसाइड दिल्ली के लिए गया है वन थाउजेंड रैंक तक यहाँ पे एडमिशन हुए हैं। और लमसम उन्नीस सौ से नीचे नीचे अगर आपका रैंक आ रहा है, उन्नीस सौ से अंडर अंडर में है, तो आप आईआईटीएम कॉलेज को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इनोवेशन का। जैसे कि मैंने आपको बताया दो कैंपस है, एक इन्फॉर्मेशन और एक इनोवेशन। तो इनोवेशन के अंदर आप लोगों का जो आउटसाइड दिल्ली का शिफ्ट वन के अंदर रैंक गया है वो है वन थाउजेंड और दिल्ली रैंक के लिए गया है टू थाउजेंड के अंडर में यहाँ पे आपको एडमिशन मिला है। दूसरा शिफ्ट टू के बारे में बात करें तो आउटसाइड दिल्ली रैंक जो है आप लोगों को गया है यहाँ पे फोर्टीन हंड्रेड सेवेंटी एट और दिल्ली रैंक गया है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी फोर हंड्रेड रैंक भी अगर आपका आया है तो आप आईआईटीएम कॉलेज को एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने एडमिशन लिस्ट के अंदर। और मैं आपको बता दूं ये कॉलेजेस ऐसे हैं जिनके जो कट ऑफ है हर साल ऊपर नीचे होते हैं। इस बार पिछली बार ट्वेंटी फोर हंड्रेड है तो इस बार ये ट्वेंटी थ्री हंड्रेड भी हो सकता है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड भी हो सकता है। तो सौ दो सौ ऊपर नीचे मान के चलो, आपको लेके चलना है, आपको पहले से बेटर ही अप्रोच करनी है क्योंकि हर साल कॉलेजेस की जो है पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है एडमिशन के लिए। नेक्स्ट आपके पास Trinity institute of professional study जो कि द्वारका के अंदर कॉलेज है, शिफ्ट वन के अंदर जाते हैं और सौ दिल्ली रैंक के बारे में बात करें तो थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी नाइन रैंक जा रहा है, दिल्ली रैंक जा रहा है यहाँ पे two thousand eighty nine. Shift two के बारे में बात करें तो आउटसाइड दिल्ली रैंक जा रहा है यहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड और दिल्ली रैंक जा रहा है ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, यानी कि सत्ताईस सौ से नीचे नीचे अगर आपका रैंक है तो आप ट्रिनिटी कॉलेज के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। तो ये है हमारे टॉप कॉलेज के लिस्ट। इसके बाद आप लोगों के पास है बनारसी दास चांदीवाला, जिसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही शिफ्ट के अंदर एडमिशन मिल रहा है। आउटसाइड दिल्ली रैंक के बारे में बात करूँ तो अगर आउटसाइड दिल्ली का स्टूडेंट है तो वो पंद्रह सौ रैंक तक अगर लाया है तो उसको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। इसके बाद जो दिल्ली का कैंडिडेट है वो 2800 तक अगर लेके आ रहा है तो उसको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है, यानी कि 3000 रैंक तक आपको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। ये टॉप नॉच कॉलेजेस हैं ip university के। वैसे जो है स्टूडेंट अप्लाई करते हैं, 7000 से प्लस स्टूडेंट जो है अप्लाई करते हैं बीसीए कोर्स के लिए हर साल ip university के अंदर। तो बाकी के जो बच्चे बच जाते हैं उनको यहाँ पे एडमिशन नहीं मिल पाता, मिलता है तो कुछ लो रैंक कॉलेज के अंदर एडमिशन मिलता है। उनकी लिस्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। बाकी आप लोग देख सकते हैं कि ये जो कॉलेजेस हैं ये बहुत ही अच्छे कॉलेजेस हैं ip university के, जिनके अंदर आप लोगों को अपनी प्रायोरिटी बना के चलनी है और इनके लिए ही मेहनत करनी है। और मेहनत करने के लिए मैंने आपको बता ही दिया था कि आप लोगों को डाउनलोड करना है Higher Education का Application, जिस पर हमारा लाइव बैच चल रहा है बीसीए कोर्स के लिए। टिल दी एडमिशन आप लोगों को सपोर्ट मिलेगा, कंप्लीट डिटेल्स आप लोगों को एडमिशन की हमारे थ्रू मिलती रहेगी। टाइम टाइम पे जो भी अपडेट्स हैं वो सब आप लोगों को मिलता रहेगा Higher Education पे। और बाकी आप जुड़ी जाइए हमारे साथ, और इस टाइम पे आने वाले टाइम में मैं और भी कोर्सेज़ के लिए जो है वीडियो लेके आऊँगा। आपको और भी दूसरे कोर्सेज़ के लिए वीडियो चाहिए तो वो आप डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देना, इसके लिए मैं प्रॉपर वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कॉन्टेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.